पीयूष अपनी ड्राइंग बना रहा है, कुणाली भी अपना इसमें कुछ कुछ बना रहा है। और हमारे पास आए हैं आज एक दो तीन चार पार्सल इतने बड़े बड़े। तो एक तो हॉबी क्राफ्ट ने भेजा है, एक भुवन बाम ने भेजा है।
यार मुझे एक बात समझ में नहीं आती, आज जस्ट मैं ऐसे ही ट्रेंडिंग में देख रहा था कि यूट्यूब पे क्या चल रहा है, तो यूट्यूब पे मुझे दिखा कि भाई Sourav Joshi का ये जो व्लॉग मैं देख रहा हूँ ये ट्रेंडिंग में है।
तो इनको अनबॉक्स करेंगे, देखते हैं इनबॉक्स में क्या है। तो ये सारा मेरा सामान है और वो सारा पीयूष का सामान है।
मैं कभी भी जनरली जब भी देखता हूँ कि भाई क्या ट्रेंडिंग में चल रहा है, मैं मतलब वैसे तो मैं बहुत कम ही देखता हूँ भाई, आ, मैं अपने काम से मतलब काम से मतलब रखता हूँ, बट फिर भी आज मेरा ऐसे ही मूड हुआ कि चलो ट्रेंडिंग में देखते हैं। तो ट्रेंडिंग में मैं दे, मैंने देखा तो कोई एक तो भोजपुरी गाना था और Sourav Joshi जी का व्लॉग था।
सबसे पहले हम अनबॉक्स करेंगे ये वाला बड़ा वाला। पहले तो इसमें मेरा सामान है, ठीक है।
तो यार ऐसा क्या रहता है Sourav Joshi जी के व्लॉग में कि भाई लोग एकदम मतलब इतना ट्रेंडिंग में जाता है, इतना यह रहता है। मैं, मैंने गिनती से दो तीन व्लॉग ही देखे होंगे Sourav Joshi के कि भाई क्या बनाता है बंदा, क्या नहीं बनाता है।
तो पीयूष जा रहे ट्यूशन, संडे को भी ट्यूशन होती है इसकी। तो इसमें है चाबी का कवर, वो थार का।
अगर आप Sourav Joshi की ऑडियंस है, अगर आप उन्हें देखते हैं, अगर आप तो ऐसी क्या खास बात है? मुझे तो हर चीज बहुत ही नॉर्मल लगती है कि भाई आ, सारी चीजें बहुत ही नॉर्मल है, डिसेंट सी है, नॉर्मल घर दिखाएंगे, अपना कुत्ता दिखाएंगे, पीयूष को दिखाएंगे,
तो ये बैग लेके कहाँ आ रहा है भाई? स्विमिंग कॉस्ट्यूम लेके आ रहा है, जैसे कि कहीं स्विमिंग करने जा रहे होंगे हम।
नॉर्मल वीडियो बनाते हैं। लेकिन ऐसा क्या खास बात है कि जनता Sourav Joshi को देखती है और आज Sourav Joshi टॉप पर बैठे हुए हैं, व्लॉगिंग में सबसे ऊपर उनका नाम आता है।
इसमें I think letter है, चलो पढ़ते हैं किसने दिया है। तो अभी गाइस हम जा रहे हैं कहीं घूमने के लिए, because आज संडे है तो इनकी छुट्टी है। चलो मस्त अपना थार लेके जाते हैं, थार में घूमेंगे आज।
नॉर्मल बंदा अगर व्लॉग बनाता है तो वो इतना हाइक, इतना उसको व्यूज नहीं आता, लेकिन Sourav Joshi एकमात्र ऐसे हैं कि भाई इतना व्यूज जाते हैं। मैंने तो खैर उनका नाम भी कुछ टाइम पहले ही सुना था, मतलब हो गया टाइम, बट ये है कि भाई इनके व्लॉग हमेशा टॉप पर रहते हैं। तो आप लोगों का क्या इसमें सजेशन है, अगर फैन है तो क्यों है, क्या कारण है कि Sourav Joshi इतने टॉप में रहते हैं? वैसे बहुत सारे व्लॉगर्स हैं, और अगर आप व्लॉग देखते हैं तो आपका कौन सा फेवरेट व्लॉगर है वो भी जरूर बताइएगा।
हम यहाँ मैगी खाने आए हैं और ये देखो उसके बहाने पूल। तो इस पीयूष का मूड खराब।
जस्ट कैजुअल टॉक है कि भाई क्या है Sourav Joshi में ऐसा जो जनता देखती है। और अभी आ, मैं जब ट्रेंडिंग को स्क्रॉल करते गया तो मैंने देखा कि आ, Sourav Joshi का एक नहीं बल्कि दो तीन व्लॉग ऐसे हैं जो ट्रेंडिंग में है। मतलब अगर आप थोड़ा नीचे करके देखोगे तो दो तीन व्लॉग ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो गाने ट्रेंडिंग में चलते हुए मैं मानता हूँ कि चलो ठीक है, गाने ट्रेंडिंग में इसलिए चलते हैं कि भाई गानों को लोग इंडिविजुअल लोग बहुत सपोर्ट करते हैं कि भाई चलो कोई भोजपुरी गाना है तो भोजपुरी जनता सपोर्ट करती है। उसमें भी फिर बहुत सारे कैटेगरी वाइज सपोर्ट रहता है कि भाई लाइक शेयर कमेंट सारी चीजें होती है। हरियाणवी है तो हरियाणवी में सपोर्ट मिलता है या कोई ऐसा हो। लेकिन व्लॉग तो ऐसी चीज है कि उसमें कोई जाति नहीं है, कोई वो नहीं है, लेकिन फिर भी अगर व्लॉग ट्रेंडिंग में चल रहा है तो I think ये एक बड़ी बात है। तो क्या ऐसा कारण है कि भाई ये व्लॉग इतने ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और Sourav Joshi के ही व्लॉग सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहे हैं? तो अगर आप जन ऑडियंस हो उनकी तो जरूर कमेंट करके बताना, मुझे अच्छा लगेगा जान करके और मुझे पता चलेगा तो भाई हो सकता है कोई ऐसी बात पता चले जो मुझे नहीं पता हो Sourav Joshi के बारे में, ताकि मैं उनके व्लॉग्स देखने लगूं। चलो कमेंट करके बताना। जय हिंद, जय भारत।